आज की इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूं कि UIDAI के न्यू पोर्टल से आप अपना Aadhaar card enrolment ID number की मदद से किस तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं। जैसा कि आप सबको पता होगा कि UIDAI के द्वारा आधार से रिलेटेड सभी सर्विसेज के लिए एक न्यू पोर्टल लॉन्च किया जा चुका है, जिसकी मदद से आप अपना आधार कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं, अपने आधार का पीवीसी कार्ड घर बैठे ऑर्डर कर सकते हैं और अपने आधार में किसी भी तरह का सुधार भी कर सकते हैं। इसके अलावा और भी कई सारी सर्विसेज इस न्यू पोर्टल में आपको देखने को मिल जाती हैं। आपको बता दें कि न्यू पोर्टल लॉन्च होने के बाद न्यू पोर्टल के साथ साथ पुराने वाले पोर्टल से भी आप आधार से जुड़े सभी काम कर पाते थे, लेकिन अब सिर्फ न्यू पोर्टल से ही आप आधार से जुड़े कोई भी काम कर सकते हैं। ऐसे में अगर आप न्यू पोर्टल में Enrollment ID number की मदद से आधार कार्ड डाउनलोड करने जाएंगे तो वहां पर आपको कुछ इस तरह से इनवैलिड Enrollment ID number का मैसेज देखने को मिलेगा। सो आज की इस वीडियो में आपको मैं इसी के बारे बताने वाला हूं कि किस तरह से आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे और किस तरीके से आप Enrollment ID number से अपना आधार कार्ड डाउनलोड करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक मेरे YouTube channel Tech with UF को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाकर ऑल पर टिक कर दें ताकि आने वाली इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। इसके अलावा लेटेस्ट अपडेट और कैशबैक ऑफर के लिए आप हमारे Telegram चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। Telegram चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Enrollment ID number की मदद से UIDAI के न्यू पोर्टल से आधार कार्ड डाउनलोड करने के लिए सिंपली यहाँ डाउनलोड आधार के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन होगा, जहां पर आपको ई आधार डाउनलोड करने के तीन अलग-अलग ऑप्शन मिल जाते हैं। पहला आधार नंबर से, दूसरा Enrollment ID number की मदद से और तीसरा वर्चुअल आईडी नंबर से आप आधार कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपके पास आधार या वर्चुअल आईडी नंबर है तो आप आसानी से अपना ई आधार डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन काफ़ी सारे लोग आधार के न्यू पोर्टल से Enrollment ID number की मदद से अपना आधार डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं, जबकि आधार इनरोल कराने के बाद उन्हें जो स्लिप दी जाती है उसमें दिए गए Enrollment ID number और डेट एंड टाइम डालकर जब वो अपना आधार डाउनलोड करना चाह रहे हैं तो यहाँ पर Enrollment ID number इनवैलिड बता रहा है। तो आपको मैं बता दूं कि जो स्लिप आपको आधार इनरोल कराने के बाद मिला है उसमें जो Enrollment ID number और डेट एंड टाइम दिया हुआ है वो बिल्कुल सही है। न्यू पोर्टल में Enrollment ID number और डेट एंड टाइम को किस तरह से इंटर करना है उसका फॉर्मेट सिर्फ चेंज कर दिया गया है, जिसकी वजह से आपको यहाँ पर invalid enrolment ID number show हो रहा है।
नया फॉर्मेट क्या है और किस तरह से आपको अपना Enrollment आईडी नंबर और डेट एंड टाइम इंटर करके Aadhaar Card download करना है, इसे जानने के लिए पोर्टल के होम पेज में यहाँ check enrolment and update status के ऑप्शन पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पे बताया गया है कि किस तरह से आप न्यू पोर्टल में 28 डिजिट का अपना Enrollment आईडी नंबर इंटर करेंगे। सबसे पहले आपके स्लिप में 14 डिजिट का जो Enrollment Number होगा उसे इंटर कर देंगे। उसके बाद 14 डिजिट का डेट एंड टाइम जब आप इंटर करेंगे तब आपको ध्यान रखना है, क्योंकि इसी फॉर्मेट को न्यू पोर्टल में चेंज कर दिया गया है। आपके स्लिप में आधार इनरोल कराने का जो डेट दिया हुआ होगा उसमें पहले इस तरह से डेट, फिर मंथ और लास्ट में ईयर होगा, जबकि न्यू फॉर्मेट में यहाँ पर आप देख सकते हैं एग्जाम्पल में बताया गया है कि पहले आपको ईयर, उसके बाद मंथ और लास्ट में डेट डालना है और उसके बाद टाइम का फॉर्मेट वही रहेगा जो आपके स्लिप में दिया हुआ है, यानी पहले आवर, उसके बाद मिनट और लास्ट में सेकंड डालेंगे। टाइमिंग का फॉर्मेट पहले जैसा ही रहेगा, सिर्फ डेट का फॉर्मेट आपको इसके अकॉर्डिंग इंटर करना है। तो चलिए अब हम इस न्यू फॉर्मेट के हिसाब से Enrollment आईडी नंबर और डेट एंड टाइम इंटर करके Aadhar Card download करके आपको दिखाते हैं। डाउनलोड ई आधार वाले पेज में यहाँ पर हमने Enrollment आईडी वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद 28 डिजिट का अपना Enrollment आईडी नंबर यहाँ इंटर करेंगे। जिस तरह से न्यू फॉर्मेट में Enrollment आईडी नंबर हमने आपको डालने का बताया है उसी तरह से यहाँ डालेंगे, नहीं तो आपको इनवैलिड Enrollment Number शो करेगा और आप अपना आधार डाउनलोड नहीं कर पाएंगे। यहाँ पर हमने न्यू फॉर्मेट के अकॉर्डिंग अपना Enrollment आईडी नंबर इंटर कर दिया है। उसके बाद यहाँ पर दिए गए सिक्योरिटी कोड को इंटर करेंगे और सेंड ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही हमने सेंड ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक किया तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें किसी भी तरह का कोई इनवैलिड Enrollment आईडी नंबर का मैसेज नहीं मिला और हमारे आधार में जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस पर सक्सेसफुली ओटीपी सेंड कर दिया गया है। तो सिंपली आप यहाँ पर उस ओटीपी को इंटर करेंगे और नीचे वेरीफाई एंड डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही डाउनलोड पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका Aadhaar card enrolment ID number से सक्सेसफुली डाउनलोड हो जाएगा। तो दोस्तों, इस तरह से आप आधार के न्यू पोर्टल से अपने Enrollment आईडी नंबर की मदद से Aadhar Card download कर सकते हैं। उम्मीद है आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें।